यहां पर इन दोनों को डीटेल में पूल स्प्पेसिकेशन कंपेर करेंगे साथ आपको एंट व्यूदू स्कोर्स भी इनके बताऊंगे उसकी बेसिज पर आपको किस तरीकी परफॉर्मेंस दिफरेंस इन दोनों में देखने को मिलता है और आपको सेविंधरी जी के साथ जा आपको बहुत सारी जाए बहुत ज्यादा है आपको बहुत सारी आपके सारे डाऊट करने में तो ज्यादा रगरे नहीं करता हूं ऑर शुरू कर देखने को मियरा नाम बफरताब और मिस्टर वीडव्य चैनल देख रहे हैं आप तो यहां पर जो आपको 765G है, वो आपको देखने को मिलता है Samsung की EUV-based 7nm की fabrication पर वहीं जो 730G है, वो आपको देखने को मिलता है TSMC की 8nm LPP fabrication पर जो गी एक simple fabrication है, बट 8nm की fabrication पर काफी जाद अच्छी होती है लेकिन फिर भी आप सिर्दी सिर्दी समय सकते हैं बताने वाली बात नहीं है कि EUV 7nm की fabrication बहुत यादा best in glass power efficiency आपको provide करा देगी वहीं अगर हम बेल CPU की तरफ तो यहाँ पर जो है आपको 765G में tri cluster design देखने को मिलता हो 730G में dual cluster design है तो यहाँ पर सब जब ले detail में थोड़ी बात करता है 765G में आपको एक prime core देखने मलता Quadex A76 based 2.4 GHz की clock speed पे एक mid-tier core है A76 based 2.2 GHz की clock speed पे और बाकी की 6 जो है वो आपको A55 based 1.8 GHz की clock speed पे देखने को मिलते हैं यहाँ पर 730G की बात करो तो आपको दो performance course देखने मलते हैं A76 वाले 2.2 GHz की clock speed पे और बाकी की 6 जो है 1.8 GHz पे A55 based course है काय 470 इन्हें कंपनी बोलती है यहाँ पर CPU में जादा बड़ा difference नहीं है अगर हम सही से देखें तो यहाँ पर दो performance course 765G में भी है और दो में दो आपको 730G में भी देखने को मिलते हैं फर्क से फितना है कि दो performance में से एक core को उन्होंने 2.4 GHz तक पहुंचा दिया 765G में बाकी जो 730G है उसमें वो core भी 2.2 GHz पे बस इतना सा difference है बट इसकी वाई से भी काफी significant difference आ जाता है 765G आपको काफी सही performance देता है और 730G से बेटर performance देता है यहां बड़े gaming के लिए GPU के तरफ तरफ यहां पर आपको दोनों में एडरीनों के GPU देखने को मिलते हैं और आपको छोट डेखने को मिलते हैं यहां पर टरेनों का sixa7 जो है जो की 750 MHz की clock speed पे आपको देखने को मिलता है वहीं 730G में आपको 618 GPU देखने को मिलता है जो की 825 MHz की clock speed पे देखने को मिलता है अब यह clock speed जो है वो 730G के GPU में ज्यादा है बट इसका मतलब यह नहीं कि आपको जो Adreno 620 है वो कम performance देगा यहां पर actual में इनफेक्ट बात उल्टी है क्योंकि यहां पर जो है 765G का GPU थोड़ा बेटर है और 730G है उसका GPU थोड़ा सा आपको कम देखने को मिलेगा in comparison to 765G यहां जरा AI performance की बात करो तो Snapdragon 765G में आपको 696 DSP देखने को मिलता है जो की up to 5.5 trillion operations per second तक की AI speed आपको प्रोवाइड करा देती है बट यह जो DSP है या फिर पूरा AI system है वो 765G से थोड़ा पीज है और आपको जो है 765G थोड़ा बेटर देखने को मिल जाता है यहां पर बड़े camera support और ISP की तरफ तो यहां पर जो आपको spectra 355 ISP है वो 765G में देखने को मिलती है और यह चीज आपको देखने को मिलती है और आप एक चीज और expect कर सकते हैं वो यह है कि आपको फास्टर और बेटर इमेज processing 765G के ISP में देखने को मिलेगी जो 730G है उसमें इतनी मतलब 765G इतनी अच्छी नहीं मिलेगी बट उसकी इमेज processing उसकी प्राइस के साफ से काफी ज़्यादा सही है यहां वड़ा connectivity की तरफ तो यहां पर सीथी सीथी बात है आपको 216 Mbps तक की देखने को मिल जाती है वही 730G है वह आपको एक 4G SOC देखने को मिलता है और काफी मतलब एक average में कहूँ है आपको connectivity options इसमें देखने को मिलते है आपको आपको स्मार्टफोन का एसोच किस हद तक perform करेगा तो यहां पर average score की मैं बात कर रहा हूं ऐसा नहीं है कि मैं टॉप जो सबसे से जाधा हाइस को जो है एचीव करने वाले smartphone के एन्टूटू स्कॉर की बात करने यहां मैं तो यहां पर काफी ठीक ठाक difference आपको देखने को मिल जाता और इससे आप आईडिया लगाई सकते हैं वह आपके लिए काफी ज्यादा सही निकल के आता है वह तो यह था वह पूरा comparison आपको समझ में आया होगा मतलब डीटेल जो comparison करती हैं आपर conclude करूं चुरीजों को आपको conclusion तो सीधी बात यह है कि हर एक section में 765G जो है वह 730G से better है obviously यह एक successor है 7 series में top performing SOCs में से एक है तो definitely यह बनता है इसका अच्छा perform करना तो यहां पर मैं आपको बताऊं कौन सा SOC किसके लिए है तो यहां पर आगर आ बात करूं तो यहां पर जो है आप Qualcomm की 7 series में सबसे सही SOC चाहते हैं मतलब best price to performance ratio चाहते हैं तो definitely यहां बस 730G आपको काफी अच्छी performance प्रोवाइड करा जाता है एक अच्छे खासे price में तो यह चीज़ आपको देखने को मिलती है हाला कि जो 765G है वो अब इसका एक upgraded version 768 8G भी आच चुका है जिसकी मैंने वीडियो बनाई थी separate एक comparison की 765G vs 768G यहां जाके iCart बटन में आप जाके चेक कर सकते हैं सातियत यहां पर Snapdragon 690 SOC भी आच चुका है जो की एक काफी और सस्ते में आपको 5G प्रोवाइड कराता है तो उसका comparison मैंने 765G और 730G के साथ किया ह तो यहां पर आच बटन में उसका भी लिंक आपको मिल जाएगा उसे जाके चेक कर सकते हैं बहुत जीदा कमात का comparison है वो भी आपको पसंद आएगा और पूरा मैं I hope समझ चुका हूँ पूरा sum up कर चुका हूँ चीज़ों को मेरे बस जितना था हो मैंने आपको बता दिया ह अगर ऐसा है तो डेफिनिटी वीडियो को लाइक करना करना के लिए कोई भी कोशन है सजेशन है वीडियो टॉपिक है तो नीचे कमेर सेक्षिन खुला हूँ जाके बता सकते हैं मैं सबके कमेंट्स पढ़ते हैं साथ जात कोई भी दिक्कत आ रहे हैं जिन दिके परसनली ब अल्चे करते हैं